साथियों, बीसवीं शताब्दी में हमारा Gujarat, हमारी पहचान क्या थी? हम एक ट्रेडर स्टेट के रूप में जाने जाते थे। एक जगह से लेते थे, दूसरी जगह पे देते थे, बीच में जो भी दलाली मिले उससे गुजारा करते थे। ये हमारी छवि थी। लेकिन बीसवीं सदी की उस छवि को छोड़ करके इक्कीसवीं सदी में Gujarat ट्रेड के साथ एक एग्रीकल्चर पावर हाउस बना, एक फाइनेंशियल हब बना और एक इंडस्ट्रियल और मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम के रूप में उसकी एक नई पहचान बन गई। इसके अलावा Gujarat की ट्रेड बेस्ड रेपुटेशन भी काफी मजबूत हुई। इन सभी के पीछे Vibrant Gujarat जैसे आयोजनों की सफलता है, जो आइडिया, इनोवेशन और इंडस्ट्रीज के इंक्यूबेटर की तरह काम कर रहा है। हमारे पास पिछले 20 वर्षों के हजारों सक्सेस स्टोरीज और केस स्टडीज है। इफेक्टिव पॉलिसी मेकिंग और एफिशिएंट प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन से यह संभव हो सकता है। टेक्सटाइल और एपरल इंडस्ट्रीज के इन्वेस्टमेंट और एम्प्लॉयमेंट अभूतपूर्व बढ़ोतरी हुई है, जिसके कारण हमारा एक्सपोर्ट भी रिकॉर्ड बन रहा है। बीते दो दशकों में हम अलग-अलग सेक्टर्स में नए मुकाम तक पहुंचे हैं। ऑटोमोबाइल सेक्टर में 2001 की तुलना में हमारा निवेश करीब 9 गुना बढ़ा है। हमारे मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट में 12 गुना बढ़ोतरी हुई है। केमिकल सेक्टर में Gujarat देश और दुनिया की तमाम कंपनियों की पसंद बन गया है। आज भारत की डाइज एंड इंटरमीडिएट मैन्युफैक्चरिंग में Gujarat का योगदान करीब 75% है। एग्रो और फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री निवेश में Gujarat का हिस्सा देश में सबसे अधिक है। आज Gujarat में 30,000 से अधिक फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स काम कर रहे हैं। फार्मा सेक्टर में Gujarat एक innovation driven, knowledge focus pharma industry के रूप में उभर रहा है। मेडिकल डिवाइसेस मैन्युफैक्चरिंग में 50% से ज्यादा और कार्डियक स्टेंट्स मैन्युफैक्चरिंग में करीब 80% हिस्सा Gujarat का ही है। जेम एंड ज्वेलरी इंडस्ट्री में तो Gujarat की सफलता अद्भुत है। पूरी दुनिया के प्रोसेस्ड डायमंड्स का 70% से ज्यादा हिस्सा Gujarat का है।
भारत के डायमंड एक्सपोर्ट्स में Gujarat का योगदान 80% है। सिरामिक सेक्टर की बात करें तो Gujarat का मोरबी क्षेत्र अकेले ही देश के सिरामिक मार्केट में 90% शेयर रखता है। यहीं पर सिरामिक टाइल्स, सैनिटरी वेयर और अलग-अलग सिरामिक प्रोडक्ट्स की करीब 10,000 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं। Gujarat भारत में टॉप एक्सपोर्टर भी है। पिछले साल राज्य ने करीब 2 बिलियन यूएस डॉलर का एक्सपोर्ट किया था। आने वाले समय में डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग बहुत बड़ा सेक्टर होगा।